नमस्कार दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है वो है ICICI bank zero balance savings account के ऊपर। इस वीडियो के अंदर हम इस अकाउंट को कैसे खोलते हैं, इसका पूरा का पूरा कंप्लीट प्रोसेस देखेंगे। एक एक स्टेप मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। देखो, मैंने पीछे भी ना ICICI bank zero balance account के ऊपर वीडियो डाली थी, उस पर बहुत से लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि ये अकाउंट नहीं खुल रहा, इसमें कुछ दिक्कत आ रही है, क्या सारी की सारी चीज़ें हैं इस वीडियो के अंदर देखेंगे। तो मैं सीधा सीधा बिना कोई टाइम वेस्ट करे आपको सीधा इसका प्रोसेस कैसे अप्लाई करते हैं हम वो देखेंगे। तो चलो हम सीधा कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं। तो देखो, ICICI bank zero balance savings account खोलने के लिए सबसे पहले आपको गूगल पर लिखना पड़ेगा ICICI bank zero balance account. यहाँ पर ऊपर जो भी लिंक आएगा उस पर आप क्लिक कर देना। बेसिकली सबसे पहले लिंक यहाँ पर ही आएगा बेसिक सेविंग्स अकाउंट, इसको छोड़ देना। इसके बाद जो नीचे वाला लिंक है सेविंग्स अकाउंट पर, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर बड़ा बड़ा लिखा हुआ है ओपन सेविंग्स अकाउंट इंस्टेंटली, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो लिखा आ रहा है thank you for showing your interest, kindly visit your nearest ICICI bank branch for opening an account. देखो यहाँ पर इन्होंने तो बोल दिया कि हम online अकाउंट नहीं खोल सकते, आपको बैंक में ही जाके अकाउंट खुलवाना पड़ेगा। लेकिन बार इसको हम चेक करते हैं ढंग से। तो उसके बाद हमने इसको रिफ्रेश किया तो यहाँ पर ये लिखा रहा है apply for best product for ICICI bank. इसके अंदर हमको अकाउंट्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही हम अकाउंट्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आ रहे हैं, सेविंग्स अकाउंट और करंट अकाउंट। तो हमें यहाँ पर सेविंग्स अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेविंग्स अकाउंट के ऑप्शन पर भी क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शन आ रहे हैं। सबसे पहला ऑप्शन है डिजिटल सेविंग अकाउंट, दूसरा ऑप्शन है सैलरी अकाउंट और तीसरा ऑप्शन है थ्री इन वन अकाउंट। देखो जो सैलरी अकाउंट है हमें देखो वो तो खुलवाना नहीं, हम यहाँ पर एक जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट खुलवाने हैं, ना कि सैलरी अकाउंट। तो इस ऑप्शन को तो हमें कट करना है। उसके बाद बचा थ्री इन वन अकाउंट। अब जो ये थ्री इन वन अकाउंट है इसके अंदर ये क्या करते हैं, एक तो ये हमारा जीरो बैलेंस अकाउंट खोल देते हैं, दूसरा साथ साथ ये डीमेट अकाउंट खोल देते हैं, पता नहीं कितनी फीसेज लग, फीस लगाते हैं इसके ऊपर, तो हमें ये भी नहीं खुलवाना। बचा कौन सा, डिजिटल सेविंग्स अकाउंट, तो हमें ये खुलवाना है जो कि एक जीरो बैलेंस अकाउंट है, तो हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही हम इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इन्होंने फिर से दिखा दिया thank you for showing your interest, kindly visit your nearest ICICI bank branch for an account opening. देखो यहाँ पर इन्होंने तो online अकाउंट खोलने से मना कर दिया। यहाँ पर इन्होंने बोला है कि आपको ये अकाउंट ब्रांच विजिट करके ही खुलवाना पड़ेगा। अब हम ब्रांच भी विजिट कर लें, बट ब्रांच विजिट करने में ना आपको एक दिक्कत है। देखो ऐसी वीडियो छोड़ के मत भाग जाना, यहाँ पर अगर ब्रांच में विजिट भी करोगे ना तो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो एक एक चीज़ मैं यहाँ पर आपके लिए रिसर्च करके आया हूँ। तो यहाँ पर अगर देखो आप ब्रांच भी विजिट करोगे ना तो वहाँ पर जो ब्रांच में एम्प्लॉय बैठा होगा उनके ना टारगेट्स होते हैं। आपको तो लगेगा जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट, आप ना मैं लिख के देता हूँ, गारंटी देता हूँ, एक बार आप ICICI ICICI bank की ब्रांच में विजिट करोगे ना और वहाँ पे जाके बोलोगे कि भैया मेरा जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट खोल दो, वो खोलेगा ही नहीं। वो कहेगा भाई मेरे यहाँ पे टारगेट है, मतलब आपको तो नहीं बोलेगा, अंदर से तो उसको होता ही है कि मेरे यहाँ पे टारगेट है, मेरे को कम से कम भी मिनिमम एवरेज बैलेंस वाला अकाउंट खोलना है, वो भी दस हज़ार का नहीं बीस हज़ार में मिनिमम एवरेज बैलेंस होना चाहिए। उसके अलावा भी वो आपसे इनिशियल फंडिंग करवाएगा पचास हज़ार रुपये की, एक लाख रुपये की। अगर आप मेट्रो सिटी में रहते हो ना तो दो दो लाख रुपये तक की इनिशियल फंडिंग होती है। तो ब्रांच में जाके तो जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट भूल जाओ। अगर यकीन नहीं होता तो जाके ट्राई भी कर लेना, फिर वापस इस वीडियो पर आ जाना।
अब आप पूछोगे कि भाई अब जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट खुलवाना है तो इसका क्या ऑल्टरनेटिव है? तो देखो यहाँ पर मैं आपको ऑल्टरनेटिव बताता हूँ जो खुद मैं भी पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ। देखो इस बैंक के अलावा भी ना दो और बैंक है जो आज की डेट में जीरो बैलेंस अकाउंट ओपनिंग के टाइम में सबसे बेस्ट चल रहे हैं। यकीन नहीं होता ना तो खुद गूगल करके देख लेना। अगर आप जीरो बैलेंस अकाउंट लिखोगे ना तो सबसे ऊपर आ जाएगा कोटक महिंद्रा बैंक और उसके नीचे आएगा AU small finance bank. अब आप बोलोगे कि भाई दोनों अकाउंट सेफ तो है ना ये वो, देखो सारे के सारे जितने भी बैंक अकाउंट है ना ये सारे के सारे सेफ होते हैं क्योंकि आरबीआई से अप्रूव होते हैं। ऊपर से देखो बैंक है, बैंक बनना कोई आसान काम नहीं है, पता नहीं कितने सारे डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, कितनी फंडिंग लगती है, बहुत सारी चीज़ें होती है। अब हम यहाँ पर बात कर रहे थे जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट की, तो मैंने यहाँ पर आपको दो अकाउंट बताए, एक तो कोटक महिंद्रा बैंक का जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट, एक एयू स्मॉल फाइनेंस का जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट। अब आप बोलोगे कि भाई ये कैसे, मतलब दोनों ही बेस्ट है, हम कैसे मान ले, आपने बोल दिया। देखो मैं यहाँ पर हवा में बात नहीं कर रहा, मैं यहाँ पर आपके लिए एक पीपीटी लेके आया हूँ, यहाँ पर मैंने पूरी की पूरी रिसर्च करी है। हम यहाँ पर ना एक एक चीज़ कंपेयर करेंगे। देखो जब भी आप अकाउंट खुलवाते हो तो अकाउंट में आप क्या चीज़ चेक करते हो कि आपका एफडी पर कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है, सेविंग्स अकाउंट पर कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है, यही चीज़ें चेक करते हो ना। तो यहाँ पर मैं आपको पूरा कंपेयर करके दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर इंडिया में ऑलमोस्ट जितने बैंक्स हैं, यहाँ पर मैंने उनकी एक पीपीटी रेडी की है, बहुत रिसर्च लगती है, उसके लिए आप लाइक सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पर आप देख भी सकते हो कि यहाँ पर एफडी पर कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है, सेविंग्स अकाउंट पर कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है, यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है। तो यहाँ पर हम तीन बैंकों को कंपेयर करेंगे, आईसीआईसीआई, कोटक और एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक को। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात करूँ तो अगर हम यहाँ पर एफडी करवाते हैं एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के अंदर, तो यहाँ पर अगर हम एक साल एक दिन की एफडी करवाते हैं तो यहाँ पर हमें 7.75% का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। और वही हम सेविंग्स अकाउंट में अगर अपना पैसा रखते हैं तो यहाँ पर अगर हम एक लाख रुपये रखते हैं तो हमें साढ़े तीन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। और अगर हमारा बैलेंस एक लाख से लेकर दस लाख के बीच में है तो यहाँ पर हमें पाँच परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। अब हम यहाँ पर बात करें कोटक महिंद्रा बैंक की, तो कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर हम अगर एफडी करवाते हैं तो यहाँ पर अगर हम एक साल पच्चीस दिन की एफडी करवाते हैं तो यहाँ पर हमें सात पॉइंट बीस परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। और वहीं हम इसके अंदर सेविंग्स अकाउंट की बात करें कि हमें सेविंग्स पर कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है, तो कोटक महिंद्रा बैंक यहाँ पर साढ़े तीन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑफर करता है। अब हम यहाँ पर आईसीआईसीआई बैंक की बात करें तो देखो आईसीआईसीआई बैंक जो है एफडी के ऊपर छः पॉइंट सत्तर परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑफर करता है और वहीं सेविंग्स अकाउंट पर तीन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑफर करता है। तो देखो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक हो चाहे कोटक महिंद्रा बैंक हो, दोनों एफडी के ऊपर और सेविंग्स अकाउंट के ऊपर आईसीआईसीआई से ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑफर कर रहे हैं। तो आप अपने हिसाब से कंसिडर कर सकते हो कि आपको किस में खुलवाना है। कई बार क्या होता है ना, जैसे मान लीजिए आपका मन कोटक में खुलवाने का है तो आपके शहर में कई बार ब्रांच नहीं होती तो नहीं खुलता, तो आप एयू को कंसिडर कर सकते हो। अगर आपका एयू में नहीं खुलता तो आप कोटक को कंसिडर कर सकते हो। देखो दोनों ही अकाउंट बेस्ट है। हाँ, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर दूँ, जो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक है ना, अगर आप इसके अंदर अपना जीरो बैलेंस अकाउंट खुलवाओगे, खुलेगा तो जीरो बैलेंस अकाउंट ही, बट जब भी आप लास्ट स्टेप में पहुंचोगे तो वहाँ पर आपको पाँच हज़ार रुपये की इनिशियल फंडिंग करने के लिए कहा जाएगा। तो देखो इनिशियल फंडिंग बेसिकली एक बार आपको मतलब पैसे अपने अकाउंट में डालने हैं पाँच हज़ार रुपये, जैसे ही आपके अकाउंट में पाँच हज़ार रुपये आ गए उसके बाद आप निकलवा सकते हो। उसके बाद आपको कुछ मेंटेन करने की जरूरत नहीं है, वो आपका एक तरह से जीरो बैलेंस सेविंग्स अकाउंट की तरह ही रहेगा। यहाँ पर बस इसका एक यही ड्रॉबैक है। बाकी अगर आपको कंप्लीट जीरो बैलेंस अकाउंट चाहिए तो आप कोटक महिंद्रा बैंक की तरफ जा सकते हो, जहाँ पर आपको इनिशियल फंडिंग करने की जरूरत नहीं है और वहाँ पर आपको एक वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिलेगा। अब आप पूछोगे कि भाई हम इन दोनों ही अकाउंट को कैसे खुलवाएं, तो देखो दोनों ही अकाउंट ओपनिंग का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आपको जिस भी अकाउंट में खुलवाना है आप खुलवा सकते हो। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। जैसे आप लिंक पर क्लिक करोगे तो आप दोनों की वेबसाइट पर पहुंच जाओगे, वहां पर आपको बेसिक बेसिक डिटेल डालनी होगी। तो यहाँ पर मैं किसी एक का भी करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का करके दिखा देता हूँ कि कैसे हम इसका एक जीरो बैलेंस अकाउंट खोल सकते हैं, क्योंकि लास्ट में ना वीडियो केवाईसी भी करता है हर बैंक। हर बैंक की वीडियो केवाईसी ऑलमोस्ट सेम ही होती है क्योंकि उनका किसी कंपनी का टाई अप होता है। तो यहाँ पर अगर आप एक प्रोसेस देख लोगे तो दूसरे का बिल्कुल सेम ही है, बस आपको अपनी बेसिक बेसिक डिटेल्स डालनी है और आपकी वीडियो केवाईसी होगी और आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक की अकाउंट ओपनिंग का पूरा पूरा प्रोसेस बताता हूँ। एयू का जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपको उस पर क्लिक करना है। लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपसे पूछा गया आपका मोबाइल नंबर, यहाँ पर आपको वही मोबाइल नंबर डालना है जो आपका आधार कार्ड के साथ रजिस्टर हो। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको एरो के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तब आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, आपको यहाँ पर वो ओटीपी एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद अब यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर एंटर करना है। जैसे ही आप अपना पैन कार्ड नंबर डालोगे तो यहाँ पर आपके पीछे ग्रीन टिक आ जाएगा और नीचे आपका नाम आ जाएगा जो भी पैन कार्ड पर है। तो यहाँ पर आप चेक कर लेना। उसके बाद यहाँ पर आपको कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करोगे अब यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड नंबर एंटर करना है। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको नीचे चेकबॉक्स को टिक करना है, देन गेट आधार ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, आपको वो ओटीपी यहाँ पर एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद अब यहाँ पर आपके आधार कार्ड पर जो भी डिटेल्स थी वो यहाँ पर फेच की जा रही हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। बेसिकली जो सारी डिटेल्स हैं ये कंप्लीट डिटेल्स नहीं है, हमें यहाँ पर इन्हें पूरा का पूरा फिल करना है। यहाँ पर बट आपकी बेसिक बेसिक डिटेल्स आ गई हैं, तो अब हम इनको पूरा का पूरा फिल करेंगे। अब सबसे पहले हमें यहाँ पर पर्सनल इन्फो पर क्लिक करना है। जैसे ही हम पर्सनल इन्फो पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मेरी बेसिक बेसिक डिटेल्स आ जाएंगी, जैसे कि मेरा नेम, मेरी डेट ऑफ बर्थ, मेरा जेंडर, मेरा मोबाइल नंबर। तो यहाँ पर मेरी सारी की सारी बेसिक बेसिक डिटेल्स आ गई हैं। उसके बाद मुझसे यहाँ पर पूछा गया है what is your marital status, मतलब देखो अगर आप शादीशुदा हो तो यहाँ पर मैरिड सिलेक्ट करना, अगर आप सिंगल हो तो सिंगल सिलेक्ट करना, अगर आपकी शादी हो चुकी है और डिवोर्स हो चुका है तो यहाँ पर डिवोर्स सिलेक्ट करना, मतलब आप अपने अकॉर्डिंगली देख लेना। तो यहाँ पर ये ऑप्शन चूज़ करने के बाद उसके बाद आपसे पूछा गया है ईमेल एड्रेस। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना कोई भी एक ईमेल आईडी देनी है। तो ईमेल आईडी डालने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको सबमिट डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सबमिट डिटेल्स पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपसे आपकी फैमिली इन्फो पूछी गई है। तो बेसिकली यहाँ पर आपसे आपके फादर का नेम पूछा गया, आपकी मदर का नेम पूछा गया, आपकी वाइफ का नेम पूछा गया। अगर आपकी शादी नहीं हुई तो आपके पास ये वाला ऑप्शन नहीं आएगा, बेसिकली आपका फादर और आपकी मदर का नेम ही आएगा। उसके बाद यहाँ पर आप डाल देना जो भी आपके फादर का नेम और आपकी मदर का नेम हो। उसके बाद यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा कि आप किसी को नॉमिनी बनाना चाहते हो, तो यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन आएंगे, येस I want और नो I don't want. तो देखो नॉमिनी बनाना एक बहुत अच्छी आदत है, तो हमेशा बना लेना चाहिए, क्योंकि देखो आप अपना अकाउंट में पैसे रखोगे, कल को खुदा ना खास्ता किसी को कुछ हो जाए तो उसके बाद उन पैसों को क्या होगा, वो पैसे बेसिकली नॉमिनी को मिलते हैं, तो हमेशा नॉमिनी बना लेना चाहिए। तो हम यहाँ पर येस I want पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप येस I want के ऑप्शन पर क्लिक करोगे उसके बाद ये यहाँ पर आपसे पूछेगा कि आप किसे नॉमिनी बनाना चाहते हो, कि आप अपने फादर को नॉमिनी बनाना चाहते हो, आप अपनी मदर को नॉमिनी बनाना चाहते हो, आप अपनी वाइफ को नॉमिनी बनाना चाहते हो, आप अपने ब्रदर को नॉमिनी बनाना चाहते हो। तो जिसे भी आप नॉमिनी बनाना चाहते हो उस ऑप्शन को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना। उस ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पर आपको उनका नेम डालना होगा और उनकी डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी। डेट ऑफ बर्थ एंटर करते ही यहाँ पर आपसे ऑटोमेटिकली एड्रेस का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पर आपको उनका एड्रेस भी डालना होगा। अब देखो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि क्या आपका एड्रेस और नॉमिनी का एड्रेस सेम है या फिर अलग-अलग है। देखो अगर आपका एड्रेस और नॉमिनी का एड्रेस सेम है तो यहाँ पर येस कीप सेम के ऑप्शन पर क्लिक कर देना, और अगर आपका एड्रेस और नॉमिनी का एड्रेस अलग-अलग है तो यहाँ पर नो it's different के ऑप्शन पर क्लिक कर देना। देखो अगर आपका एड्रेस और नॉमिनी का एड्रेस अलग-अलग है तो यहाँ पर आपको नॉमिनी के एड्रेस की सारी डिटेल्स डालनी होगी। मेरे केस में जो नॉमिनी है उनका एड्रेस और मेरा एड्रेस सेम है तो यहाँ पर मैं येस कीप के ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। अब ये सारी डिटेल्स डालने के बाद हमें सिंपली यहाँ पर नीचे सबमिट डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपसे आपका ऑक्यूपेशन पूछा गया है। बेसिकली यहाँ पर पूछा गया है कि आप क्या काम करते हो। देखो अगर आप एक स्टूडेंट हो तो यहाँ पर एक स्टूडेंट सिलेक्ट कर लेना। अगर आपका खुद का बिजनेस है तो यहाँ पर सेल्फ बिजनेस सिलेक्ट कर लेना। अगर आप किसी प्राइवेट नौकरी में काम करते हो तो यहाँ पर सैलरीड प्राइवेट सिलेक्ट कर लेना। आप अपने अकॉर्डिंगली देख लेना कि आपका ऑक्यूपेशन क्या है। ऑक्यूपेशन सिलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि आप सालाना कितने पैसे कमाते हो। ध्यान रखना यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि सालाना एनुअली कितना पैसा कमाते हो। कई लोग मंथली सोच लेते हैं, तो यहाँ पर आपसे सालाना पूछा गया है। तो जितना भी आप साल का कमाते हो तो वो यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना। अगर आप लेस देन 2.5 लाख कमाते हो तो वो सिलेक्ट कर लेना। अगर आप 5 लाख से 10 लाख की कैटेगरी में आते हो तो वो सिलेक्ट कर लेना। तो आपकी कैटेगरी आप जानते हो तो आप अपने अकॉर्डिंगली सिलेक्ट कर लेना। ये सारी चीज़ें सिलेक्ट डिटेल्स भरने के बाद आप सिंपली यहाँ पर आपको सबमिट डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सबमिट डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपकी जितनी भी डिटेल्स थी वो यहाँ पर सारी की सारी भर दी गई हैं। तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा फाइनल रिव्यू का, मतलब कि आपने जितनी भी डिटेल्स अभी तक भरी हैं वो सारी की सारी एक बार चेक कर लें, कहीं कोई गलत डिटेल्स तो नहीं है। और साथ ही साथ यहाँ पर आपके पास ऑप्शन होगा ब्रांच का। बेसिकली यहाँ पर आपकी जो ब्रांच है वो ऑटोमेटिकली आ गई होगी, बट अगर आप अपने शहर में कोई और ब्रांच चूज़ करना चाहते हैं तो वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो वैसे यहाँ पर ब्रांच ऑटोमेटिकली आ जाती है, ब्रांच की आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर अब आपकी सारी की सारी डिटेल्स अगर ठीक है तो सिंपली यहाँ पर आपको कंफर्म डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपके पास ऑप्शन होगा चूज दी अकाउंट का, तो आपको उस पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे उसके बाद ना ये बैंक वाले बड़े तेज होते हैं, यहाँ पर इन्होंने ऊपर ऊपर दिखा दिया एवरेज मंथली बैलेंस मेंटेन करने वाला अकाउंट। अब कुछ लोग तो यहीं से डर कर भाग जाएंगे, बट बेसिकली यहाँ पर आपके पास नीचे ऑप्शन होगा एक्सप्लोर अदर अकाउंट टाइप्स का, क्योंकि हमें तो एक जीरो बैलेंस अकाउंट खुलवाना है, हम वही खुलवा के मानेंगे, तो हमें वहाँ पर उस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो AU bank जितने भी अकाउंट प्रोवाइड करता है सारे के सारे वो आ जाएंगे। हमें उसमें से AU digital savings account खुलवाना है तो हम उस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। बेसिकली वहाँ पर जाकर चूज the account का ऑप्शन होगा, तो यहाँ पर आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तब आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आपको बोला गया है कि आपको पाँच हज़ार रुपये की इनिशियल फंडिंग करनी है। देखो वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि AU की मेरे को यही सबसे बड़ी डिसएडवांटेज लगता है कि स्टार्टिंग में ना आपको अकाउंट खुलवाते टाइम पाँच हज़ार रुपये की इनिशियल फंडिंग करनी पड़ती है। जैसे ही आपने फंडिंग कर दी ना, उसके बाद अगले ही मिनट निकाल लो अकाउंट खुलने के बाद, कोई दिक्कत नहीं है, अकाउंट एकदम से जीरो बैलेंस की तरह ही चलेगा। बट स्टार्टिंग में आपको पाँच हज़ार रुपये की इनिशियल फंडिंग करनी पड़ती है। ये हर किसी बैंक टू बैंक उसका अपना अपना रूल है जो भी है। तो यहाँ पर हमें पाँच हज़ार रुपये की इनिशियल फंडिंग करनी है, तो हम यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये अमाउंट डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर हम प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम प्रोसीड टू पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपसे आपका बैंक अकाउंट नंबर पूछा गया, I F S C पूछा गया। तो देखो आपके पास कोई भी पुराना बैंक अकाउंट हो या कोई और यूज़ कर रहे हो तो वो अकाउंट नंबर डाल देना, उसका I F S C code डाल देना। अब आप पूछोगे कि बेसिकली ये क्यों पूछा जा रहा है, तो देखो जब भी आप पाँच हज़ार रुपये की पेमेंट करोगे ना, इन केस अगर वो पेमेंट आपने कर दी और आपकी वीडियो के वाई सी फेल हो गई, तो आप क्या होगे कि मेरे तो पाँच हज़ार रुपये चले गए। बैंक ना बिल्कुल सेफ होते हैं, तो यहाँ पर आपकी वीडियो के वाई सी अगर मान लो फेल हो गई या कुछ हो गया, तो ये पाँच हज़ार रुपये आपके अकाउंट में भेज देंगे। एक तरह से बैंक का जो पूरा का पूरा प्रोसेस है वो बिल्कुल सिक्योर रहता है। तो यहाँ पर आपको अपना कोई भी अपना अकाउंट नंबर डाल देना, I F S C code डाल देना। अब यहाँ पर आपको पेमेंट करनी है तो प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर हमें पाँच हज़ार रुपये की करनी है, तो आपके पास पेमेंट का मेथड आ गया कि आप इस अकाउंट से करना चाहते हो कि यूपीआई करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पर यूपीआई कर रहा हूँ, तो जल्दी से मैं फटाफट इसकी पेमेंट कर देता हूँ। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हो कि यहाँ पर हमने पाँच हज़ार रुपये की पेमेंट कर दी है। अब यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा इनिशिएट वीडियो के वाई सी का, तो यहाँ पर आपको वीडियो के वाई सी करानी है। तो सिंपली यहाँ पर आपको उस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इनिशिएट वीडियो के वाई सी के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर क्लियर लिखा हुआ है कि आपको यहाँ पर इस पेज से बैक नहीं करना, एक से दो मिनट का टाइम लगेगा पेज में। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपके पास एक आपका वाइट पेपर होना चाहिए, आपके पास पेन होना चाहिए और आपके पास आपका पैन कार्ड होना चाहिए। अब बेसिकली क्या होगा, AU बैंक का जो एम्प्लॉय है वो आपके सामने आएगा, वो आपको बोलेगा वाइट पेज पे सिग्नेचर करके दिखाओ, आप अपना पैन कार्ड उन्हें शो करो, वो आपकी फ़ोटो क्लिक करेगा, मतलब सारी की सारी चीज़ें होंगी जैसा जैसा वो बोलेगा। तो जैसा कि आप देख भी सकते हो नीचे वहाँ पर ऑप्शन आ गया है, तो यहाँ पर आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर AU बैंक का एजेंट आपके सामने आ जाएगा। अब जो जो वो पूछेगा आपको वो बताना है। अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप उनसे पूछ सकते हो। बाकी ये था पूरा का पूरा process AU zero balance account opening का। सिमिलर ऐसे ही कोटक का अकाउंट खुलता है, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में। बाकी अगर आपको आईसीआईसीआई का अकाउंट फिर भी खुलवाना हो तो आप बैंक विजिट करके खुलवा सकते हो। वहाँ पर आपको पता ही है कि वो आपका average monthly balance account open करेंगे और साथ ही साथ वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ पचास हज़ार या एक लाख रुपए तक की इनिशियल फंडिंग रखने के लिए बोला जाएगा, तो आप उसे भी देख सकते हो अगर किसी के पैसे हो। बाकी AU zero balance account और कोटक का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल गया। और इसके अलावा किसी को कुछ भी डाउट हो वीडियो के अंदर तो वो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है। बाकी एक चीज़ और बताना कमेंट करके कि मैं नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पर बनाऊँ। देखो जो भी टॉपिक आप बोलोगे उस पर मैं पूरी रिसर्च करके वीडियो बनाऊंगा, तो बाकी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a right path means focus path.